मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त Dr. Anil Agarwal. आज हम बात करेंगे Anal Fissure की। फिशर का मतलब होता है कट पड़ जाना। जब स्किन के अंदर कट पड़ जाता है मान लो और वो गहरा हो तो उसे फिशर बोलते हैं। और जिस तरह से अगर हमारे जीभ के अंदर भी कई बारी जो है कट्स पड़ जाते हैं, जिसे हम फिर टंग फिशर कहते हैं, एड़ी फट जाती हैं, वो भी फिशर ही होते हैं। इसी तरह से गुदा द्वार के अंदर जब कोई कट पड़ जाता है तो उसे हम फिशर कहते हैं। और ये Anal Fissure बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देता है रोगी को। ये जिसको ये Anal Fissure होता है उसे ही पता है कि कितना दर्द होता है। उसको ये लगता है कि मैं अब लैट्रिन भी ना जाऊँ, और वो कई बारी कोशिश कर करके लैट्रिन ना जाके कि भी ये लैट्रिन आए ना तो ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि जब वो लैट्रिन जाता है तो उसे बहुत ही ज़्यादा जलन और दर्द होता है। तो इस जलन और दर्द से बचने के लिए वो चाहता है कि लैट्रिन ही ना आए, इतना मतलब उसको सीवियर दर्द होता है। तो ये Anal Fissure क्यों होते हैं, इसके लक्षण क्या होते हैं और इसको कैसे ठीक किया जाए, इन सब बातों के ऊपर आज हम विचार करेंगे। तो Anal Fissure का कारण क्या होता है? जनरली जो कारण होता है वो कॉन्स्टिपेशन होता है। जब रोगी को हार्ड स्टूल आता है तो हार्ड स्टूल की वजह से गुदा द्वार उतना नहीं खुलता है और उसकी वजह से वहाँ पे वो कट पड़ जाता है। इसके अतिरिक्त अगर कोई पुराना रोगी हैं जिनको कोई क्रॉनिक डिसीजेस रह रही हैं, आंतों की कोई और बीमारी है, उसकी वजह से भी ये कट्स पड़ जाते हैं इसके अंदर, गुदा द्वार के अंदर। जो बिल्कुल फ्रेश होते हैं उसको हम एक्यूट Anal Fissure कहते हैं और जो पुराने हो जाते हैं उनको हम क्रॉनिक Anal Fissure कहते हैं। लेकिन ये दोनों ही दुखदाई होते हैं और इनको ठीक करने के लिए हमें बहुत मेहनत करनी पड़ती है। अगर इसका शुरू के अंदर ही हम ध्यान कर लें तो जल्दी ठीक हो जाते हैं और अगर नहीं ध्यान करते हैं तो फिर ये ठीक करने थोड़े मुश्किल हो जाते हैं। तो जैसे मैंने बताया कि इसका मुख्य कारण कॉन्स्टिपेशन है, तो कॉन्स्टिपेशन को दूर करने के लिए क्या करना पड़ेगा कि या तो आप ये सोचें कि मैं लैक्सेटिव लेता रहूँ या जिससे लैट्रिन पतली आए और उससे मैं ठीक हो जाऊँगा, तो थोड़े दिन तो उसको अच्छा लगेगा रोगी को कि चलो कुछ तो आराम पड़ा, लेकिन ये इसका कोई मुकम्मल इलाज नहीं है। उस कॉन्स्टिपेशन को दूर करने के लिए इसके अंदर कुछ चीज़ों का मुख्य ध्यान रखना पड़ेगा। एक तो रोगी को अपनी डाइट हैबिट्स को ठीक करना पड़ेगा, उसको हाई फाइबर वाली चीज़ें खानी पड़ेंगी, जैसे सलाद है, पत्ते वाली चीज़ें हैं, फ्रूट हैं, ये ज़्यादा लेने पड़ेंगे। और अगर रोटी जो है वो भी पूरे जो चोकर वाली ही खानी चाहिए, जिसके अंदर जिस तरह से आपने देखा होगा ना कि आटे को कई बारी माताएँ जो हैं बहुत बारीक छलनी में से छानती हैं और फिर वो बिल्कुल मैदे जैसा जो ऊपर रह जाता है उसकी तो रोटी बनाती हैं, क्योंकि बहुत वाइट और अच्छी बनती हैं। और जो नीचे जो चोकर निकल जाता है, जो एक्चुअल में वही फाइबर है और वही हमारे लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, उसे निकाल कर फिर बनाती हैं रोटी। तो वो ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि पूरे चोकर के समेत ही रोटी बनानी चाहिए। और मैदा वाली चीज़ें कम खाएं, पूरे आटे वाली चीज़ों को ज़्यादा खाएं और हरी सब्जियों को जैसे मैंने बताया ज़्यादा खानी चाहिए। और जो और सब्जियां दाल बनती है वो भी थोड़ी पतली होनी चाहिए, जिसके अंदर पानी ज़्यादा हो। और पूरे दिन में पानी की मात्रा भी अपने अवश्य बढ़ा के रखें कि दो तीन लीटर तो पानी कम से कम पीना है। तीसरी बात यह है कि हमें एक्सरसाइज ऐसी करनी है पेट की, और योगा करना है, रोज़ डेली वॉकिंग करनी है, जिससे कि कॉन्स्टिपेशन ना बन पाए। आते हमारी जब अपने आप चलनी शुरू होंगी तो फिर वो कॉन्स्टिपेशन नहीं रहेगी। नहीं तो अगर आप सोचेंगे कि दवाई खा के मेरी कॉन्स्टिपेशन ठीक हो जाएगी तो ऐसा करना बड़ा मुश्किल है। टेम्परेरीली तो आप ऐसा कर सकते हैं। और <clears throat> इन कट्स को ठीक करने के लिए जो एक मैंने पहले बात बताई, कॉन्स्टिपेशन को आपको दूर करना ही पड़ेगा, नहीं तो चाहे कुछ भी कर लेना आपका ये Anal Fissure कभी ठीक नहीं होंगे। दूसरा, अगर कोई और बीमारी है तो उसके ऊपर भी ध्यान देना पड़ेगा। मान लीजिए आंतों की कोई क्रोन्स डिसीज है या डायबिटीज़ है रोगी को, उसके अंदर भी कट्स पड़ जाते हैं, तो उन सब चीज़ों, सब उन रोगों को भी हमें ठीक रखना ही पड़ेगा। जब वो रोग कंट्रोल में रहेंगे तो ये कट्स ठीक हो जाते हैं। इसके अतिरिक्त वहाँ पे जब लैट्रिन जाने से पहले, क्योंकि दर्द बहुत ज़्यादा होता है और लैट्रिन आने के बाद भी बहुत दर्द होता है, तो उसके लिए वहाँ पे गुदा द्वार के अंदर कुछ ऐसी क्रीम आती हैं जो लगाई जा सकती है। homeopathy में भी इसकी क्रीम आती है, एलोपैथी में भी आती है, कोई सी भी लगा सकते हैं। उनसे क्या होगा कि वहाँ पर एक तो वो लुब्रिकेशन की वजह से बार बार नहीं फटेगा और मसल्स रिलैक्स हो जाएंगे, जिससे कि लैट्रिन आराम से आ सके। और उसके बाद में क्योंकि जब वो लैट्रिन उस जख्म के पास से लगती भी नहीं जाएगी तो दर्द भी कम होगा। इसके अतिरिक्त homeopathy के अंदर बहुत सारी अच्छी दवाइयाँ हैं जिनके प्रयोग से ही ये Anal Fissure को ठीक किया जा सकता है। अगर आप ये नहीं करवाएंगे तो अंत में आपको हो सकता है सर्जरी तक भी करवानी पड़े, और जो कि फिर आपको पता ही है सर्जरी के अंदर कैसे कैसे किया किया जाता है, और उसके बाद भी फिर भी होने के चांस रहेंगे। तो homeopathy के अंदर कुछ एक दवाइयों के नाम मैं बताता हूँ जो बहुत ही अच्छा काम करती हैं। सबसे पहला नाम इसके अंदर आता है साइलिशिया। साइलिशिया चाहे कितनी भी पुराना Anal Fissure हो, इसके प्रयोग से ये फिशर ठीक हो जाते हैं। इसके अंदर रोगी को कब्ज होती है, लैट्रिन आने लगती है, आते आते फिर वापस ऊपर चली जाती है। ये इसका एक मुख्य बहुत ही अच्छा सिम्टम होता है। इसके अतिरिक्त दवाई है एक रेटेनिया। रेटेनिया के अंदर भी गुदा द्वार के अंदर बहुत ड्राइनेस होती है, कॉन्स्टिपेशन होती है, जिसके प्रयोग से ड्राइनेस भी ख़त्म हो जाती है और Anal Fissure भी ठीक हो जाता है। एक दवाई है पियोनिया, ये बहुत ही अच्छी दवाई है। इसके अंदर हर समय गुदा द्वार में बहुत गीलापन रहता है, लगता है कि अभी लैट्रिन आई अभी लैट्रिन आई, लेकिन वो सिर्फ खाली थोड़ा फ्लूइड सा ही निकलता रहता है। और ऐसे के अंदर भी ये पियोनिया उस जख्म को ठीक कर देती है और जो ये गीलापन रहता है उसे भी ठीक कर देती है। जो रोगी बहुत ज़्यादा हठधर्मिता वाले होते हैं, एरोगेंट होते हैं, कॉन्स्टिपेशन भी होती है, उनके अंदर प्लेटिना बहुत अच्छा काम करती है। और म्यूरेटिक एसिड भी एक इसके अंदर बहुत अच्छा काम करती है जख्म को ठीक करने के लिए। और एक अगर जैसे रोगी को लगता है कि वहाँ पे गुदा द्वार के बहुत ज़्यादा चीज़ पड़ रही हैं और ऐसा लग रहा है कि वहाँ पे कुछ फंसा हुआ है, कोई स्प्लिंटर टाइप की या कोई और लकड़ी जैसी कोई चीज़ ऐसी या लैट्रिन फंसी पड़ी है और जो निकल नहीं रही है, जबकि वहाँ पे वास्तव में कुछ होता नहीं, सिर्फ वो सेंसेशन ही होती है उसे। ऐसे के अंदर एसिड नाइट्रिक नाम की दवाई बहुत अच्छा काम करती है, जो इस तरह के सेंसेशन को भी ख़त्म कर देती है और उस जख्म को भी हील कर देती है। इस प्रकार से वो Anal Fissure ठीक हो जाते हैं। लेकिन Anal Fissure ठीक करने के लिए कभी भी लापरवाही नहीं करनी चाहिए कि भाई चलो मैंने अपने आप कोई दवाई ले ली, ऐसा ना करें। डॉक्टर के पास जाएं और उसको बताएं और उसके हिसाब से वो इलाज करवाएं जिस तरह से वो बताता है। वैसे जानकारी क्योंकि अवश्य होनी चाहिए, इसलिए वो पूरी जानकारी मैंने आपको दे दी है कि इस रोग के अंदर क्या-क्या होता है। और कई बारी तो ये होता है कि रोगी सोचता है कि थोड़ी बहुत है, मान लीजिए कभी एक बार कोई कट पड़ा, बहुत यंग पेशेंट है, तो उसे कोई ऐसी बात नहीं होती कि वो जख्म अपने आप भी हील हो जाता है। लेकिन उसके बाद उसको हमेशा ध्यान रखना चाहिए कॉन्स्टिपेशन से ना रहे। धन्यवाद दोस्तों।